2 सितंबर 2019 का ये वाकया है। एसएसपी आगरा पुलिस लाइन के अंदर यातायात पुलिस के साथ एक मीटिंग कर रहे थे। इसी बीच में एस एसपी ट्रैफिक ने कुछ बोलने की कोशिश की तो एसएसपी को गुस्सा जाता है। उन्होंने एस एसपी ट्रैफिक को बहुत बुरी तरह से लताड़ दिया, फटकार दिया। इसी बीच में उनकी नज़र पहुंचती है सीओ ट्रैफिक के पास, तो एसएसपी ने सीओ ट्रैफिक को भी बहुत बुरी तरह से डांटा, फटकारा। अब पूरा का पूरा जितना भी हॉल था, जितने भी इसमें पुलिसकर्मी हैं, सब के सब शांत हो जाते हैं। कहीं से भी कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। अगर आवाज़ आ रही थी तो एसएसपी आगरा की आ रही थी, बबलू कुमार। एसएसपी आगरा अब देखते देखते अपना रोब गालिब करने के लिए सामने नज़र पहुंचती है एक टीआई के पास, और टीआई का जो पेट होता है थोड़ा ज़्यादा मोटा होता है। वो उसे बहुत बुरी तरह से धमकाते हैं, फटकारते हैं, कहते हैं कि तुमने बहुत मोटा पेट कर रखा है, तुम्हें अगर नौकरी करनी है नहीं करनी है, जो एक अधिकारी का अपना बात करने का तरीका होता है उसी तरह से वो उन्हें डांट रहे थे। वो टीआई भी अपनी गर्दन झुकाए नीचे से बात कर रहे थे। इसी बीच में उन्हें कहा कि तुम्हारी गर्दन में या रीढ़ की हड्डी में कोई दिक्कत है क्या, सीधे क्यों नहीं बैठते हो। अब यहाँ तक बात होती है। इसी बीच में एक कांस्टेबल ने दरअसल जो अपनी नेम प्लेट लगाई हुई थी उस नेम प्लेट में थोड़ी सी कुछ गड़बड़ थी, और इसी बीच में जब नेम प्लेट की गड़बड़ को देखने के बाद एसएसपी को इतना गुस्सा आता है, उन्होंने उस नेम प्लेट को लेकर कुछ अभद्र भाषा का प्रयोग कर लिया था। बस इसी बीच में वहाँ पर पास में ही एक एचसीपी यानी कि हेड कांस्टेबल प्रमोटेड वो भी बैठा हुआ था। उसका हाथ खड़ा होता है, कहता है कि साहब कुछ बात कहूँ। अभी तक तो कोई बोल नहीं रहा है, पूरे हॉल के अंदर बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है, लेकिन हेड कांस्टेबल ये कहता है कि कुछ बोलूं, तभी वो बोल ही पड़ता है, कहता है कि साहब खुद ने तो वर्दी पहनी नहीं है और चले हमें ज्ञान देने के लिए। अब एसएसपी के सामने कोई हेड कांस्टेबल इतनी बड़ी बात कह जाए तो जाहिर सी बात है सबके बीच में सन्नाटा तो पसर ही जाता है। एसएसपी को गुस्सा आता है। एसएसपी ने अब इसका रिएक्ट करना जब शुरू किया है, एसएसपी ने जब कुछ बोलने की कोशिश की है तो उधर से तो इतनी गालियां, इतना भद्दा भद्दा, इतना इतना बुरा बुरा एसएसपी को कहा गया कि उस हॉल के अंदर सन्नाटा सा पसर जाता है। अब सबको लगने लगता है कि ये हेड कांस्टेबल तो गया किस, अब नहीं बचेगा, क्योंकि एसएसपी को इतनी बड़ी बात बोलना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। बाद में पता चलता है कि वो जो हेड कांस्टेबल होता है वो मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब था, इसलिए उसने इस तरह की बात की और वो बात आई गई हो जाती है। हालांकि अखबार में छपा था लेकिन इस रूप में नहीं छपा था। मगर आज की कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, इस कहानी की गूंज अब हर अखबार में है, सोशल मीडिया पर हर कोई जानना चाहता है कि आखिरकार हुआ क्या था। दरअसल कोई व्यक्ति है, अधिकारी है, वो जब डीएम को जूता मारता है और जूता लगता है नहीं लगता है, आज कहानी इसी विषय पर कि आखिरकार डीएम ने क्यों जूता खाया था। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश के ज़िला आगरा की। इससे पहले कि मैं आगरा की इस कहानी पर आऊं, पहले मैं बात करता हूं प्रयागराज की।
प्रयागराज विकास प्राधिकरण का एक चपरासी होता है जिसका नाम होता है आकाश। बात कर रहा हूँ 21 अगस्त 2017 की। इस आकाश नाम के चपरासी ने एक पत्र लिखा और पत्र में ये लिखा कि ये अधिकारी की पत्नी है, इसने मुझे बेवजह एक के बाद एक तीन थप्पड़ मार दिए हैं और ये पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी हुआ है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मैं अपने परिवार के साथ अपनी, अपने पूरे परिवार की जीवन लीला समाप्त कर लूँगा, मर जाऊँगा। जब ये बात वो कहता है तो इस बात की गूंज फिर अखबारों के माध्यम से लोगों में फैल जाती है और लोगों के बीच में ये बात पहुंचती है कि अधिकारी हैं तो क्या हुआ, उनकी बीवी क्या किसी गरीब आदमी को, किसी चपरासी को भी इस तरह से पीट सकती है। और ये मामला लगातार हाईलाइट हो रहा था। दरअसल मैं आज जब रिसर्च कर रहा था, रिसर्च करते करते ये चीज़ मेरे सामने आती है। इस अधिकारी यानी कि जिसकी वो पत्नी थी, वो अधिकारी प्रयागराज विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष होते हैं। उन पर दो चार्ज दिए हुए थे, वो उपाध्यक्ष भी थे, साथ ही प्रयागराज के डीएम भी होते हैं। नाम है उनका भानुचंद गोस्वामी, जो कि आईएएस हैं और 2009 बैच के आईएएस ऑफिसर होते हैं। और ये अलग-अलग ज़िलों में जाते हैं, तबादले होते चले जाते हैं और तबादले होने के बाद इनका तबादला होता है 3 सितंबर 2023 को ये आगरा के डीएम बन जाते हैं। अब जब आगरा के डीएम बन जाते हैं तो आगरा एक बड़ा शहर तो है ही, जाहिर सी बात है। इसी बीच में यानी कि अब कहानी असली शुरू होती है आगरा की। जब ये डीएम बन के आ जाते हैं तो 9 फरवरी 2024 की सुबह लगभग 10 बजे के आसपास डीएम साहब का जो शिविर कार्यालय होता है वहाँ पर मीटिंग आयोजित की जानी थी। उसकी अध्यक्षता खुद डीएम साहब कर रहे थे। डीएम साहब यानी कि भानुचंद गोस्वामी। यहाँ पर सीडीओ साहब भी मौजूद होती हैं, प्रतिभा सिंह उनका नाम होता है। अलग-अलग ब्लॉक के बीडीओ भी आए हुए थे। BDO Sushmita Yadav, BDO Amit Kumar, BDO Neha Singh, BDO Anirudh Singh Chauhan, ADO Shailendra Singh, ADO Pankaj Kumar. Meeting चल रही थी। मीटिंग के बीच में ऐसे ही विकास कार्यों को लेकर कि सरकार ने क्या-क्या योजनाएं हैं दी हैं, जनता की जो शिकायतें हैं उनको गंभीरता से लेना चाहिए, इस तरह की जो डीएम आदेश देते हैं। इसी बीच में आदेश देते देते डीएम साहब के मुंह से कुछ ऐसा निकल गया बीडीओ के लिए, यानी कि BDO Anirudh सिंह चौहान के लिए, कि किसी ने सुना किसी ने नहीं सुना, लेकिन बीडीओ ने सुन लिया। अब जैसे ही बीडीओ ने सुना तो बीडीओ खड़े होकर एक तरफ उनका जो चेहरा था तमतमाया हुआ था, बहुत गुस्से में थे और गुस्से में होने के बाद कहते हैं कि डीएम साहब मैं आपसे डरता नहीं हूँ, इस तरह की भाषा मेरे सामने प्रयोग करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही डीएम साहब के कानों तक ये आवाज़ पहुंची कि बीडीओ की इतनी हिम्मत कैसे हुई, आखिरकार मुझसे ऐसा कैसे बोल रहा है, तो एक पेपर बेट जो होता है, पेपर बोट बेट जो होता है वो कभी कभी कांच का भी होता है, कभी लकड़ी का भी होता है। अब वो पता नहीं कांच का था या लकड़ी का था, वो पेपर बेट जो पेपरों को दबाने के लिए, यानी कि पेपर हवा से उड़ ना जाए, वो डीएम साहब के हाथ में आता है। डीएम साहब को गुस्सा आता है और डीएम साहब बहुत गुस्से में आके उसको पेपर वेट फेंक के मार देते हैं। जैसे पेपर वेट फेंक के मारते हैं तो BDO Anirudh सिंह चौहान बच जाता है और बच जाता है तो अब अनिरुद्ध चौहान का जो गुस्सा था वो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो गुस्से में आने के बाद अपने पैर से जूता निकालता है और जूता निकालने के बाद डीएम साहब की तरफ को बहुत तेजी के साथ जो फेंक के मारता है।
अब यहाँ जितने भी अधिकारी बैठे हुए हैं वो समझ नहीं पाए कि आखिरकार हुआ क्या। अब यहाँ से वो अपनी सीट छोड़ता है, सीट छोड़ने के बाद डीएम के पास जाता है और गुथ जाता है। कहते हैं कि ये हाथापाई शुरू हो जाती है। डीएम साहब ने बचने की भी कोशिश की, लेकिन तब तक तो शायद उसने अपना काम कर दिया था। और काम करने के बाद, यानी कि मारपीट करने के बाद, अभद्र व्यवहार करने के बाद, खूब गंदी गंदी गालियां देने के बाद यहाँ से मौका पाते ही भाग जाता है। कोई अधिकारी से पकड़ पाता, कोई पुलिस वाले कुछ कह पाते, क्योंकि बात पुलिस वालों तक पहुंच ही नहीं पाई। पुलिस वाले दौड़ के आते क्योंकि जो सुरक्षा में लगे रहते हैं, और डीएम साहब समझ नहीं पाए कि आखिरकार हुआ क्या था। ये बात अभी कमरे के अंदर थी, यानी कि बैठक चल रही थी, उसमें थी, एडीओ बैठे हुए थे, सीडीओ बैठे हुए थे, बाकी अधिकारी बैठे हुए थे। धीरे धीरे करके बात ये कमरे से बाहर निकल जाती है। अब कमरे से बाहर निकलने के बाद ये बात कुछ देर में मीडिया वालों के पास पहुंच जाती है और मीडिया में देखते देखते फिर तो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगती है कि डीएम साहब को इस तरह से बीडीओ साहब ने जूता मारा है। जूता मारने की खबर लगातार जब वायरल होने लगती है, दोपहर लगभग तीन साढ़े तीन बजे के आसपास का वक्त होता है। अब सहायक विकास अधिकारी पंचायत खंदौली के जो एडीओ साहब होते हैं, जिनका नाम होता है पंकज कुमार, उनको आदेशित किया जाता है कि भाई बात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, डीएम साहब की बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो चुकी है, इसलिए आपको जाकर थाने में तहरीर देनी ही पड़ेगी। यानी कि आगरा का रकाबगंज थाना होता है, लगभग तीन साढ़े तीन बजे के आसपास तहरीर वहाँ पहुँच जाती है और तहरीर पहुँचने के बाद जब मुकदमा लिखा जाता है तो उस मुकदमे में ये साफ साफ बताया जाता है कि डीएम साहब के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया है, डीएम साहब के साथ गाली गलौज की गई है, डीएम साहब के साथ मारपीट की गई है, शारीरिक दक्षता का भी प्रयोग किया गया है, सरकारी कार्यों में बाधा भी पहुंचाने की कोशिश की गई है। यानी कि मुकदमा अपराध संख्या डबल जीरो सत्रह के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 323 जो कि बताती है अपने आप में कि मारपीट, झगड़ा या चोट पहुंचाने की कोशिश की गई है। एक धारा और होती है जिसका नाम होता है 504, गाली गलौज का वो इशारा करती है कि गाली गलौज की गई थी डीएम साहब के साथ। एक धारा और होती है 506, यानी कि जान से मारने की धमकी दी गई है। एक धारा और होती है 332, यानी कि सरकारी कार्यों में बाधा पहुंचाई गई है। बीडीओ साहब की अब ढूंढाई शुरू हो जाती है, यानी कि पुलिस वाले अब बीडीओ साहब को तलाश करना शुरू कर देते हैं और बीडीओ साहब छुप जाते हैं। जबकि बीडीओ साहब की भी एक जिम्मेदारी बनती थी, वो नज़दीकी पुलिस स्टेशन जाते, जाकर बताते कि पूरी कहानी क्या है, डीएम साहब को मैंने जूता क्यों मारा है। वो बताते नहीं हैं, छुप जाते हैं। अब डीएम से कौन पंगा ले, क्योंकि कहते हैं कि गांव में तो कहावत है कि डीएम कौन होता है, डीएम तो पूरे ज़िले का मालिक होता है, राजा होता है। अब राजा से कोई कैसे पंगा ले सके, वो तो बिलोक का ही मालिक था। अब बिलोक का कहाँ, बिलोक कहाँ ज़िला। अब बीडीओ साहब ने पंगा तो ले लिया, आगे भविष्य में क्या होगा उन्हें पता नहीं, लेकिन सोशल मीडिया पर उनकी बात भी चल रही है। कुछ लोग तो कह रहे हैं कि भाई उनके मान सम्मान को इतनी ठेस पहुंची कि बीडीओ साहब ने अपने मान सम्मान के हाथों हाथ बदला ले लिया, लेकिन लिया भी किससे, डीएम साहब से। डीएम साहब तो बहुत पावरफुल हैं। अब इस मामले की एफआईआर दर्ज हो चुकी है, क्या बीडीओ साहब की तरफ से भी एफआईआर दर्ज होगी, नहीं होगी, इस मामले में क्या जांच होगी, कोई अधिकारी यानी कि थाना अध्यक्ष जो टू स्टार होते हैं वो डीएम को कैसे मतलब नेगलेक्ट कर सकते हैं, उनके खिलाफ कैसे जा सकते हैं, कैसे उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, ये भी आप सोच सकते हैं। तो इसलिए बीडीओ के ऊपर तो बड़ी आफत आना तय है। हालांकि ये कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ न्याय की बात करते हैं। अब देखने वाली बात यह है कि वो बीडीओ को कितना न्याय दिलवाते हैं या फिर डीएम साहब कितने, डीएम साहब पर कार्रवाई होती है नहीं होती है, ये तो खैर भविष्य के गर्भ में छिपा है। लेकिन पहले एक्शन हुआ तभी उसका रिएक्शन हुआ था। ऐसे ही बताया जाता है कि अधिकारी जो होते हैं, बड़े अधिकारी छोटों पे तो डेली एक्शन करते रहते हैं, लेकिन रिएक्शन तो बहुत कम बार होता है। और जब जब रिएक्शन होता है तो ऐसे ही अखबारों की सुर्खियां बन जाती हैं, खबरें बन जाती हैं। और आजकल का ज़माना सोशल मीडिया का है, तो ऐसी चीज़ें तो सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती हैं और लोगों को जानने का हक भी बनता है कि आखिरकार हुआ क्या था। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और जाते जाते अलीगढ़ के रहने वाले हैं विशाल प्रजापति, झारखंड की रहने वाली हैं सुमन कुमारी और आयुष यादव हैं। आज इनका जन्मदिन है। इन तीनों को जन्मदिन की ढेरों सारी शुभकामनाएं। साथ ही कुछ लोगों ने नाम लेने की अपील की है, जिसमें ओमकार सरदार, नेहा कुमारी, मुरलीधर गुज्जर, गोपाल सिंह राजपूत, छोटू कुमार, रणजीत यादव, इमरान चौधरी, जनक सिंह, सनी शर्मा, शिवम कुमार, आयुष मिश्रा, कैलाश कुमार। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।